Hello everyone and welcome to Marg ERP video, जिसमें आज हम जानेंगे कि आप Marg Software में bill wise sale statement report कैसे व्यू कर सकते हैं। Bill wise statement report की हेल्प से आप ईच एंड एवरी बिल के बेस पर उसकी Sale Report को सेपरेटली व्यू कर सकते हैं। आप अलग-अलग फिल्टर का यूज करके bill wise sale statement report देख सकते हैं, जैसे कि सिलेक्टेड पार्टी के बेस पर, सिलेक्टेड कंपनी के बेस पर, category के बेस पर एटसेट्रा। जिसके लिए हम डेली रिपोर्ट्स मेन्यू से Sale Report से Bill wise Statement पर एंटर करेंगे। तो Bill wise Statement की ये विंडो कुछ फील्ड्स के साथ ओपन होगी, जिसमें आप ऑपरेटर नेम से सिलेक्ट कर सकते हैं कि आप किस ऑपरेटर की Bill wise Statement report देखना चाहते हैं। तो सपोज हम राम ऑपरेटर सिलेक्ट करते हैं। फिर स्टॉक लेस फील्ड से आप सिलेक्ट कर सकते हैं कि आप स्टॉक इशू ट्रांजैक्शंस के साथ Bill wise Statement report देखना चाहते हैं या विदाउट स्टॉक इशू ट्रांजैक्शंस के Bill wise Statement report देखना चाहते हैं, या आप सिर्फ स्टॉक इशू ट्रांजैक्शंस की Bill wise Statement report देखना चाहते हैं। ये आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग सिलेक्ट कर लेंगे। फिर आप report from and to field में डेट रेंज सेट करेंगे कि आप कब से कब तक की डेट की Sale Statement देखना चाहते हैं। देन कैश, क्रेडिट या डिस्काउंट फील्ड से आप सिलेक्ट कर सकते हैं कि आप कैश में हुई ट्रांजैक्शंस की bill wise sale statement report देखना चाहते हैं या क्रेडिट में हुई ट्रांजैक्शंस की, या फिर जिन ट्रांजैक्शंस में डिस्काउंट दिया गया है उसकी Statement Report आप देखना चाहते हैं। ये आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग सिलेक्ट कर लेंगे। फिर है क्लब कैश सेल। अगर आप कैश में हुई सेल इनवॉइसेस को मर्ज करके देखना चाहते होंगे तो आप इस फील्ड को येस करेंगे, नहीं तो नो पर रहने देंगे। नेक्स्ट है लेस क्रेडिट या डेबिट एडजस्टमेंट। अगर आप जो डेबिट या क्रेडिट नोट्स एडजस्ट हो गए हैं उनको डिडक्ट करके Sale Statement देखना चाहते होंगे तो आप इस फील्ड को येस करेंगे, नहीं तो नो पर रहने देंगे। नेक्स्ट है ऐड चालान्स। अगर आप सेल चालान के साथ Sale Statement report देखना चाहते होंगे तो आप इस ऐड चालान्स फील्ड को येस पर सेट करेंगे, नहीं तो नो रहने देंगे। नेक्स्ट है रिपोर्ट फॉर। यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं कि आप किस ट्रांजैक्शन की रिपोर्ट व्यू करना चाहते हैं। इसी तरह से आप रिपोर्ट टाइप सिलेक्ट कर सकते हैं कि आप किस टाइप की रिपोर्ट देखना चाहते हैं, डिटेल, समरी या कॉलम वाइज। तो सपोज हम रिपोर्ट टाइप में डिटेल सिलेक्ट करते हैं। नेक्स्ट है डिस्काउंट बिल साइन। अगर आप उन बिल्स को जिनमें आपने डिस्काउंट दिया है उन्हें Bill wise Statement report में सेपरेट देखना चाहते हैं तो आप इस ऑप्शन को अपने अकॉर्डिंग सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर है डे टोटल। अगर आप डे वाइज कितनी सेल हुई है उसका टोटल भी Statement Report में व्यू करना चाहते होंगे तो इस डे टोटल फील्ड को येस करेंगे, नहीं तो नो रहने देंगे। जैसे अभी हम येस करते हैं।
देन है विद आइटम डिटेल। अगर आप आइटम की डिटेल के साथ Sale Statement Report देखना चाहते होंगे तो आप इस विद आइटम डिटेल फील्ड को येस करेंगे। इसी तरह से अगर आप सिलेक्टेड पार्टीज या कस्टमर्स की Sale Statement Report देखना चाहते होंगे, मतलब कि अपनी किसी एक सिंगल पार्टी या कस्टमर की, तो आप सिंगल पार्टी फील्ड को येस करेंगे। देन ये लेजर्स की विंडो ओपन हो जाएंगी। यहाँ से आप जिस भी पार्टी या कस्टमर की रिपोर्ट देखना चाहते होंगे उस लेजर पर एंटर करके आप उस लेजर को सिलेक्ट कर लेंगे, नहीं तो इस फील्ड को एन पर रहने देंगे। इसी तरह से आप ग्रुप, कंपनी, एरिया एटसेट्रा जिस भी तरह से Sale Statement Report देखना चाहते होंगे वो सिलेक्ट कर सकते हैं। अभी हम यहाँ दी गई फील्ड्स फिल करने के बाद व्यू पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से की गई सेटिंग्स के according bill wise sale statement report window open हो जाएगी। और जैसे कि हमने डिटेल रिपोर्ट की सेटिंग की थी तो आप देख सकते हैं detail bill wise sale statement report open हो गई है, जिसमें आपको bill number, party name, gross amount, tax, net amount etcetera सभी शो हो रहा है। और जैसे कि हम डे टोटल भी देखना चाहते थे तो आप यहाँ देख सकते हैं कि पर डे के अकॉर्डिंग उसका टोटल भी शो हो रहा है। और इसी के साथ आप यहाँ नीचे दिए इस आइकॉन पर क्लिक करके किसी भी फॉर्मेट में जैसे कि GUI, Excel, PDF, Word etcetera में रिपोर्ट को व्यू और प्रिंट कर सकते हैं। आप इस स्विच ओवर आइकॉन से यहाँ दिए किसी भी ऑप्शन में स्विच कर सकते हैं या सर्च मेन्यू से किसी भी मेन्यू को सर्च कर सकते हैं। यहाँ दिए सेव आइकॉन से फाइल को सेव कर सकते हैं, ईमेल आइकॉन से रिपोर्ट को मेल कर सकते हैं एटसेट्रा। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप Marg ERP software में bill wise sale statement report view कर सकते हैं। Thanks for watching. Subscribe कीजिए marg tutorial YouTube channel को और प्रेस कीजिए इस bell icon को ताकि आपको मिल सके हमारे latest videos सबसे पहले।